ये हैजी डेंटा कई बिमारीयों को कर देता है पूरा फ्हेंटा डेंटा अमरित इसको लगाने केवल मुँ भी कि किसी भी प्रकार की समस्या खांसी से लेके जुकाम, रेशा, बलगम या फिर सिरदर्द होता हो कि सिर्दर्द माईग्रेन आदा सिर्दर्द होता हो केवल इसको आपने लगाना है 15 मिनिट ऐसे मसाज करनी है जेंटली और 15 मिनिट के अंदर अंदर या तो आपको सिर्दर से अराम आजाएगा और या आपको पूरी नैप आजेगी नींद आजेगी और दूसरी चीज इसको दांतों पे लगाने का त्रिका सिर्फ उंगली पे लगाके अच्छे से पूरा लगाना है इसको और लगाके एक से दो मिनिट मुव बंद रखना है मूँ बंद रखके उसके बाद पानी जैसा थूख कठी होगी मूँ में वो अंदर ले जा नहीं है अपने ये लगाने का तरीका इसका सही तरीका यह है कि रात को अपने ब्रश करके सोना है सुबह उठते सारी बिना ब्रश किये पूरी ओवरनाइट गुड बेक्टीरिया जब बनेगा सुबह उठते ही बिना ब्रश किये इसको दांतों पर ऐसे लगा लेना जैसे आपको भी तरीका समझाया और उसके बाद तीन मिनट तक मूँ बंद रखके थूख के साथ इसको अंदर ले जाना है कोई पुरानी कबज की दिक्कत रह रही हो कबज भी इससे बहुत रहनों के डांतों के साथ किसी भी तरह की कोई दांतों में कीडा के साथ हो को हुआ पीला पन हो क्राने। लगना हो, मुझे कोई छाले, पुराने कोई छाले हो, गले कोई छाले हो, नसूडा हो, कोई मुझे बदबू, बास, कुछाती हो, उस सभी तरीक्वे से कीड़ा लग गया, स्पोस कीजिए, कैविटी आगी, और कैविटी पे दर्द हो रही है, सिरफ एक मिनट आपने यहां चुटकारा मिल जाएगा और उसके साथ साथ कोई बद्बू या सेंस्टिविटी या कोई पीला पन या कीडा उससे भी चुटकारा गरंटिड मिलेगा और यह बनी जो जो चीज़ें इसमें डली गई है यह सारी चीज़ें बनी है निम्बू अजवैन हल्दी इनके अर्क नि जैसे पीला पन हो गया इसने निकालना ही निम्बू आप बरतनों बे लगाते स्क्रॉच ब्राइट कैसे चमक जाते हैं दांतों बे निम्बू लगाएं सीधा लगाई नहीं सकता निम्बू इसको लगाएं एक शीशी आपकी एक साल चल जाती हफते में केवल तीन दिन वर आज इसके इलावा देलो खांसी जुकाम रेशा सिर्दर्दोरियो कब्ज उसे भी छुटकारा मिलेगा यह है डेंटा तमें यह दियेगे एड्रेस और नंबर इस पर कॉंटेक्ट करके आप घर पे भी मंगवा सकते हैं और अपना शुरू कर सकते हैं